अठारह साल का कोई है यहाँ पर? उन्नीस, बीस, एक बीस साल के निकले। आपसे दो साल छोटे थे वो, जब करगिल की चढ़ाइयों पर उन्हें देश की रक्षा करने के लिए भेजा गया था। देश में केवल तीन लोग ऐसे हैं जो परमवीर चक्र विजेता हैं और जो जीवित वापस लौट कर आए अपने देश की एक एक इंच जमीन हासिल करके। स्वागत कीजिए स्टेज पर परमवीर चक्र विजेता योगेंद्र सिंह यादव का। न तालियां न शब्द कुछ भी पूरे नहीं हो सकते, और ये बात मैं हर एक, अ, सैनिक के लिए, अपने देश के लिए कहूंगी। बहुत सारे हमारे साथ इस समय, अ, यहाँ पर इस सभा में, समारोह में मौजूद भी हैं, लेकिन आपने अब, आप रिटायर भी कर चुके हैं, अपने फ़र्ज़ को भूले नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे कर रहे हैं आज जिसकी देश को आवश्यकता है। पहले तो मैं यही पूछूंगी कि वर्दी को टांग देने के बाद अब योगेंद्र यादव क्या कर रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल, अ, वर्दी टंगी नहीं है,
नहीं टंगी।
वर्दी हमारी सोच में है, विचार में है, और उसी वर्दी के भावों को लेकर के देश में निरंतर देश के युवाओं के साथ, देश के उन ऊर्जा के साथ, क्योंकि ये युवा ही हैं जो इस देश की तकदीर और तस्वीर को बदल सकते हैं, उनमें एक सकारात्मक सोच रहे। इसलिए अभी एक सैनिक स्कूल हनुमानगढ़, उसका मेंटर हूँ, चीफ मेंटर भी हूँ और उसका, अ, एक एज ए डायरेक्टर भी हूँ। अ, एलन के साथ, जहाँ तीन लाख बच्चे भारत के जो मेडिकल की तैयारी करते हैं, इंजीनियर की तैयारी करते हैं, अ, उनके साथ में हूँ। और पिछले दो महीने में एक लाख साठ हजार देश के उन युवाओं के साथ वार्तालाप किया, संवाद किया, उनकी, अ, जो नेगेटिव थॉट को पॉजिटिव थॉट में परिवर्तित किया।
हाँ।
और ये देश की सेना ने मुझे इस योग्य बनाया कि मैं उस काम को और बेहतर तरीके से, क्योंकि ये आप ही के चैनल का था कि गोली और बोली, आ, दोनों ही बड़ी तेज होती हैं और बहुत खतरनाक होती हैं। गोली से इंसान मर सकता है और बोली से भी इंसान एक मर सकता है और वो मार भी सकता है, क्योंकि बोली के अंदर वो ताकत होती है जो एक व्यक्तित्व को चेंज कर देती है।
फौज ने मुझे वो शक्ति दी और बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट, आप जैसे देश के प्रतिष्ठित और विद्वान जो एंकर्स हैं उनसे भी बहुत कुछ सीखा और उसी से सीख करके बस कोशिश है कि इस देश का युवा इस देश की ताकत बने और इस देश को समृद्ध बनाए, सशक्त बनाए, स्वस्थ बनाए, स्वच्छ बनाए और सुपर पावर बनाए। बस इसी सोच में और इसी एजेंडे में मैं तो लगा हुआ हूँ।
भारत बनेगा सुपर पावर, हम उस जगह पर आपको दिखते हैं।
बिल्कुल बनेगा, बिल्कुल बिल्कुल सुपर पावर बनेगा, क्योंकि दे जो इस भारत के जो युवा हैं ना, भारत के जो सैनिक हैं, उनकी जो क्षमताएं वो असीम हैं। जहां दुनिया की टेक्नोलॉजी फेल हो जाती है, वहां हिंदुस्तान का सैनिक पास हो जाता है, वहां तिरंगा को फहरा देता है। ये सामर्थ्य है इस देश के सैनिक के अंदर, जो बहत्तर घंटे तक बिना कुछ खाना पानी सोए बगैर रह सकता है, तो दुनिया का ये हिंदुस्तान का सैनिक ही है। बाकी किसी देश का सैनिक बहत्तर घंटा तक भूखा प्यासा और बिना सोए रह नहीं सकता है। तो देश तो सुपर पावर बनेगा।
जितने सरहदों पर हमारे दुश्मन तैनात रहते हैं और जितनी मुश्किल परिस्थितियां हमारी सरहदों पर हैं, उतनी कहीं नहीं। हम रेगिस्तान में भी रहते हैं, हम उस बर्फ में भी रहते हैं, हम उस ग्लेशियर में भी रहते हैं, हम उस भीषण गर्मी में भी रहते हैं, हर जगह हमारे सैनिक तैनात रहते हैं। और मुझे मालूम है कि आप बार-बार इस, उस किस्से को सुनाते हैं, लेकिन मुझे लगता है वो चीज़ कभी किसी के लिए पुरानी नहीं होती है। जैसे होता है ना, रामायण हम सुनते हैं, कितने भी रोज आपको सवेरे सुना दिया जाए, आपके लिए वो नया रहता है। आपको मालूम है कि किस तरीके से Yogendra Yadav जब लड़ाई लड़ने के लिए वहां पर गए थे उन चोटियों पर जो कि भारत के पास आ ही नहीं पा रही थी, कितनी गोलियां आपको? ग्यारह, बारह, सत्रह गोलियां लगी थी और इनमें से कई गोलियां तब भी लगी थी जब दुश्मन ने सोचा कि ये मर गया या नहीं, इसे चेक किया जाए।
सत्रह।
और मरा हुआ छोड़कर जब दुश्मन वहां से निकलता है तो कैसे Yogendra Yadav ने वहां से हिंदुस्तान की उस चोटी से पाकिस्तानियों को खदेड़ा था। मैं उसका वो हिस्सा, क्योंकि योगेंद्र जी उससे ना एक ऐसी प्रेरणा मिलती, कई छोटी मुश्किलों से हम लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन वो मुश्किल से जब एक भारत का युवा पार पा सकता है तो हम भी पा सकते हैं।
बिल्कुल, भारत का जो सैनिक है और ये भारत की जो भौगोलिक स्थिति है, जिस तरह से आपने बोला कि रेगिस्तान है तो कहीं ग्लेशियर है, हर जगह पर जब वो रहता है तो उसका ट्रेनिंग, उसकी लीडरशिप उसको बहुत कुछ सिखाती है। जैसे शिक्षा का एक उद्देश्य नहीं होता ऑलराउंड डेवलपमेंट, तो जो हमारे देश की भौगोलिक स्थिति है वो सैनिक को ऑलराउंड डेवलपमेंट बना देती है, उसका सर्वांगीण विकास होता है, वो हर परिस्थिति में वहां पर लड़ सकता है। मुझे जब वहां पर वो परिस्थिति थी, माइनस ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर था, मेरे साथी शहीद हो गए थे। दुश्मन ने सोचा कि ये मर गया है, उन्होंने रीचेक करने के लिए गोलियां मारने लगे थे। जो गोलियां मारते हुए आ रहे हैं कि वो जो 19 साल की अवस्था है, मैं देश के युवाओं से कहता हूं कि वो टीनेज जो हमारे हार्मोन्स बहुत हाई लेवल पे होते हैं, वो हमारे जो एक जिंदगी का थ्री पी का फॉर्मूला है, पी से पर्पज, पी से पैशन और पी से परफॉर्मेंस। अगर आपने इस थ्री पी के फॉर्मूले को अपना लिया कि आपके अंदर पैशन हो गया, एक व्यक्ति के अंदर चार प्रकार की शक्तियां होती हैं, शारीरिक शक्ति, मानसिक शक्ति, बौद्धिक शक्ति और आध्यात्मिक शक्ति। और ये चारों शक्तियां जब आपके पैशन में शामिल हो जाती हैं तो वो जो शक्तियां जब एक साथ एकत्रित होती हैं तो वो पैशन को कितने हाई लेवल तक बना सकती हैं, कहां तक ले जा सकती हैं, ये आपको भी अंदाजा नहीं था, मुझे भी अंदाजा नहीं था। गोली मार रहा है, पीड़ा नहीं हो रही है। आज एक सुई चुभती है तो दर्द होता है, लेकिन उनको वो दर्द मारते रहे गोलियां, मैं देख रहा हूं कि धुआं निकल रहा है, उनको यकीन हो गया कि नहीं, जिंदा नहीं है। बूट की
मतलब एक जिंदा सैनिक जो जख्मी हालत में पड़ा है उसे गोली मार रहे हैं और वो अपनी जगह से हिल नहीं रहा है क्योंकि उसका ज्यादा बड़ा पर्पस है देश का तिरंगा वहां लहराना है।
बिल्कुल ज़्यादा बड़ा पर्पज है, मेरा पर्पज था कि इस टाइगर हिल के पूरी इंफॉर्मेशन मुझे अपने कमांडर तक लेकर के जानी है, मुझे वहां तक पहुंचाना है। मेरे साथियों का, मेरे टीम का भी टास्क पूरा नहीं हुआ है, उसको मुझे पूर्ण करना है, वो मेरा पर्पस था। तो जब ये पैशन इतना हाई हो जाता है तो परफॉर्मेंस अपना आप बढ़ने लगता है। मुझे वो पल याद है कि अभी तक आप लोगों ने फिल्मों के अंदर देखा होगा कि गर्दनें कटती हैं और धड़ चलते हैं, मैंने उन पलों को जिया है। मुझे वो पल याद है जब मेरा साथी मुझे फर्स्ट एड कर रहा है, नाक से खून की धार बह रही थी, मुझे फर्स्ट एड करता, यहाँ पे गोली लगती है, इधर से पूरा सर निकल करके बाहर चला जाता है। एक साथी हेल्प के लिए आगे बढ़ता है, वहीं पर दुश्मन की आर्टिलरी का बम गिरता है, उसकी यहाँ से गर्दन गिरती है, कट करके जमीन पर गिरती है, बिना धड़ के वो शरीर किस तरह से दो कदम चल करके गिरता है, ये शब्दों में बयां नहीं कर सकता हूँ।
उस परिस्थिति में अपने आप को, अपनी शक्ति को एक साथ अपने शरीर से, अपने मन से, कर्तव्य से जोड़ना और फिर उन दुश्मनों को जिनको यकीन हो गया, बूट की ठोकरें मार रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं, चेक करने के लिए कि ये जिंदा तो नहीं है, फिर भी उस आत्मशक्ति जो होती है, एक बोलते हैं हम, उस आत्मशक्ति से अपने आत्मबल को इतना मजबूत किया कि उनकी गोलियों की पीड़ाओं को आराम से सहता चला गया। और फिर उन्हीं की राइफल से उनके ऊपर हमला भी किया है। इतनी गोलियां लगने के बाद, इतने ग्रेनेड के टुकड़े लगने के बाद, ग्रेनेड से हमला किया, फिर उसकी राइफल को उठाया और फिर उनके ऊपर फायर किया। घायल अवस्था के बाद भी पांच को मारा है, तब वहां पे भागे वो। तो ये ट्रेनिंग से ही आ सकता है, इस धरती से आ सकता है, क्योंकि किताबों में पढ़ा था कि ये भारत माँ, लेकिन समझा तब जब उसकी सेवा में गया। और ये धरती तो जप की, तप की, ज्ञान की, विज्ञान की, पुरुषार्थ की, परमार्थ की, वीरों की, वीरांगनाओं की धरती। चौरासी लाख योनियों के बाद एक इंसान का जीवन मिलता है और इस धरती पर मनुष्य के रूप में हमने जन्म लिया, इससे बड़ा तो सौभाग्य नहीं हो सकता। और परम सौभाग्य तब होता है जब इस देश की वर्दी पहन करके रक्षक बन जाते हैं। ये मेरे पिता को मिला, पिता से फिर भाई को मिला, और अब भाई के साथ साथ मैंने भी इस वर्दी को पहना, अभी मेरे पुत्र भी पहनेंगे।
बहुत एक सैनिक का बेटा ही उस फर्ज को, उस कर्तव्य को समझता है उतने अच्छे से जो संस्कार पहुंचते हैं। आपका हाथ भी,
हाँ, ये उठता नहीं है हाथ, इतना ही जाता, इससे ऊपर नहीं जाता, क्योंकि इस हाथ की हड्डी पूरी निकल के बाहर थी, इस पैर का पूरा मसल निकल करके बाहर था। अभी आज थोड़ी सी चुनौती आती, थोड़ी सी समस्या आती, हताश और निराश हो जाते हैं। हड्डी नहीं थी, पैर, पैर का मसल नहीं था, नीचे आना था, उनके साथ जिंदा भी रहना था, लड़ना भी था, लेकिन हताश और निराश नहीं हुआ। बस एक विश्वास रखा अपने अंदर, आस्था रखी उस ईश्वर के ऊपर, और उस आस्था और विश्वास के साथ लड़ता रहा। और हम, ये सच है कि लोग कहते हैं ना ईश्वर नहीं है, ईश्वर तो है। आपने महाभारत देखी है, जब द्रौपदी का चीरहरण शुरू हुआ था, वो ऐसे अपने उसको पकड़ करके, साड़ी को पकड़ करके कृष्ण कृष्ण पुकार रही थी, नहीं आए थे, क्योंकि उन्होंने उसको समर्पण नहीं किया था। और जैसे अपने चीर को दोनों हाथ छोड़ करके दोनों हाथ ऊपर किए, समर्पित हुई, श्री कृष्ण भगवान को पल भर नहीं लगाई थी कि वो आकर के उनका चीर बढ़ाना शुरू कर दिया। तो ईश्वर तो है, लेकिन हम उस ईश्वर के प्रति अपने आप को समर्पित ही नहीं करते। मैंने शायद समर्पण किया था, मैंने उस ईश्वर की साक्षात उस वाणी को समझा था, मैंने ये महसूस किया। और ये युवाओं के लिए भी आप, आप भी महसूस कर सकते हो कि हम, हमारा जो एनर्जी लेवल है, जब हमारा ऊपर की तरफ बढ़ता है, वो तीन थेरेपी तो मैंने जानता हूँ। एक रोना, ऐसे नहीं रोना कि ये मेरे सवाल नहीं आता है, मुझसे ये काम नहीं होगा, बहुत हार्ड काम है, ये एक वैसा रोना होता है। आप मन से कभी रोइए, आंसुओं से रोइए। जब आप उस समय रोते हो तो बाहर की दुनिया से डिस्कनेक्ट हो जाते हो, अपने आप से कनेक्ट होते हो।
लोग मर्दानगी पर सवाल से कहते हैं रोने को।
नहीं, ये एक थेरेपी है, ये, ये मर्दानगी से नहीं है, ये आपके उस ईश्वर से, उस स्पिरिचुअल से है। और सच में अगर आप रोते हैं तो आप अपनी शक्ति को पहचानते भी हैं, क्योंकि आप दुनिया से कनेक्ट होते हैं, अपने आप से कनेक्ट होते हैं। और मैं, ये शरीर हम नहीं हैं, हम तो सोल हैं। और जब सोल से कनेक्ट होते हैं तभी तो हम ईश्वर से कनेक्ट होते हैं, तब हमें एक स्पिरिचुअल पावर मिलती है। क्योंकि जब मैं उन साथियों के साथ में जख्मी अवस्था में और चारों तरफ से वो डेड बॉडियां छत विछत अवस्था में थी, मुझे नीचे जाना था। 19 साल की उम्र थी, 2.5 साल की सर्विस थी, न सर्विस का तजुर्बा था न उम्र का अनुभव था। जाना है, जहां तक नजर जा सकती थी सिर्फ पहाड़ और बर्फ के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। तब मैं रोया था, इसलिए रोया था कि ये अभी एक पल पहले मेरे साथ वार्तालाप कर रहे थे, रात भर हम एक दूसरे का हाथ पकड़ करके चल रहे थे, और आज अभी सिर्फ एक लाश पड़ी हुई है, शरीर पड़े हुए हैं, सोल नहीं है, बात नहीं कर सकते, मैं इनसे अपनी पीड़ा नहीं कह सकता। तो जो वो दर्द वाली वेदना थी, उस वेदना ने मुझे इतना रुलाया, इतना रुलाया कि मैं रोता रहा और ईश्वर से बस यही करता रहा कि मुझे नीचे पहुंचा दे कैसे करके। तभी मुझे रोते रोते फिर एहसास हुआ जैसे किसी ने आवाज़ दिया, योगेंद्र इस नाले से नीचे की तरफ चला जा। हाथ की हड्डी जब टूट गया था, लटक गया था, इस हाथ को बांधने की चेष्टा करने लगा, लेकिन बंध नहीं पा रहा था। मन में आया इसको तोड़ करके फेंक, पकड़ करके झटका मारा, तोड़ने की चेष्टा करी, टूटा नहीं। फिर इसको उठाया, कमर पे फेंका और मैं शायद इग्नोर कर गया था जो आवाज़ आई थी। मुझे ऐसा आभास हुआ कि शायद दुश्मन की चाल हो सकती है, लेकिन ये सत्य है, अगर हम ईश्वर से एक बार कनेक्ट हो गए वो आपको डिस्कनेक्ट होने ही नहीं देता। उसने तुरंत दोबारा से आवाज़ दी, योगेंद्र बेटे इस नाले से नीचे की तरफ चला जा। ये रोने वाली थेरेपी से बता रहा हूँ, अपने आप को ईश्वर से कनेक्ट करना।
तब तक आप पांच दुश्मनों को मार चुके थे ऊपर।
मार चुका था मैं। ये रोने वाली थेरेपी जिसको बोलते हैं कि नहीं ये ऐसा है, वो एक थेरेपी है। एक हंसना, ये भी एक थेरेपी है। मन से हंसो और मन से कभी नाचना, इससे एनर्जी लेवल हाई होता है और हाई होने के बाद हम जिस चीज़ को चाहते हैं हम उसको प्राप्त कर सकते हैं।
आप कोटा भी गए थे वहां के स्टूडेंट्स से बात करने के लिए।
हाँ बिल्कुल, मैं कोटा गया था। आ, जुलाई अगस्त सितंबर में ऐसा माहौल कोटा के अंदर हो गया था कि हमारा देश का युवा वो नकारात्मक भावों में डूब करके सुसाइड कर, वो देश की ताकत, देश की ऊर्जा है, देश की शक्ति है और वो इस तरह से नष्ट हो रही है, ये मेरे को असहनीय लगा। मैं उनके पास गया, वार्तालाप किया, बातचीत किया, तो मैंने वहाँ जाकर के कुछ चीज़ें जानी कि हमारे जो पेरेंट्स हैं अपने बच्चों से बहुत बड़ी अपेक्षाएं रखने लगे हैं और ऐसे ऐसे भी बच्चे हैं कि क्योंकि हम अपने बच्चों को शायद उनकी योग्यता को पहचान नहीं पा रहे हैं। मेरे पड़ोस का बेटा वो इंजीनियर बन रहा है तो मैं भी कहूँगा कि तू भी इंजीनियर बन। एक ऐसी बेटी जो है मुझे मिली, मैं मैं बोला था मैं सपनों को जी रहा था, जीतता ही हूँ, यहाँ तक आया हूँ। उसने बोला सर मैं भी सपनों को जी करके बड़ी हुई हूँ, मैं एथलीट हूँ और अगले 2024 में मुझे जो ये अपना ओलंपिक खेलना था, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मुझे यहाँ पर नीट के लिए तैयारी के लिए भेज दिया। मुझे मालूम है कि मेरे पिता पे पैसा नहीं है। मैं उसको समझाया, मैं बेटा आपका रास्ता बदली नहीं हुआ, थोड़ा सा घुमाव दिया है। आप नीट फायर करोगे, नीट क्लियर कर लो। जहां पे वो रह रही थी वहीं से थोड़ी देर स्टेडियम था, एक घंटे दौड़ के आओ और एक घंटे आप रनिंग करके आओगे तो आपका जो नेगेटिव थॉट है, जो भी हार्मोन्स है वो बाहर हो जाएंगे। आप ये सोचेंगे कि एक घंटा मेरी सहेली या मेरे दोस्त ज़्यादा पढ़ लेंगे, नहीं, आप ज़्यादा पढ़ेंगे। उस बेटी ने शुरू किया, मैं कहा नीट क्लियर कर, एमबीबीएस करो और फौज ज्वाइन करो। और फौज में एक बार आगे, फौज आपको हर उस मंजिल तक पहुंचा देगी जहां पर आप जाना चाहते हैं।
उस बेटी ने उसी तरह से प्रैक्टिस शुरू करी, उसके जो नेगेटिव भाव थे वो चले गए। एक लाख साठ हज़ार स्टूडेंटों से मुलाकात करने का मौका मिला।
बहुत अच्छी बात। छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स का लगता है जैसे कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई, लेकिन हर समस्या का समाधान होता है।
बिल्कुल हर समस्या का समाधान है और जब हम उन समस्याओं को नज़दीक जा कर के देखेंगे, उनसे लड़ेंगे, तो ज़रूर उन समस्याओं से हम निकल करके बाहर भी आ सकते हैं।
अच्छा, उस समय आपने दुश्मन को भी वहाँ ख़त्म किया, फिर नीचे आप अपने कमांडर के पास आपको पहुँचना था, वो खबर पहुँचानी थी कि देखो यहाँ पर ये चीज़ है, आप नीचे भी आए। लेकिन उसके बाद एक तो होता है ना जो वो आ, कहते हैं कि किस्मत भी सिर्फ वीरों का ही साथ देती है, और वही हुआ था। अस्पताल में बेहोश पड़े हैं, कुछ पता नहीं है, वो भी बड़ा दिलचस्प वाकया है क्योंकि आपकी शादी भी नई नई हुई थी।
हाँ बिल्कुल, मैं कमांडिंग ऑफिसर साहब को सूचना दिया और उसके बाद इतना मालूम है कि डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाया था। उसके बाद
और आपकी उस समय की अवस्था को देखकर किसी को उम्मीद नहीं थी ये बचेगा।
नहीं, किसी को नहीं थी, सबको यह था कि थोड़ी बहुत देर के बाद में मर जाएगा, ये हॉस्पिटल पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा ये भी नहीं था। आ, मुझे भी बस सिर्फ वहाँ तक याद है कि जब सीओ साहब ने, जो कमांडिंग ऑफिसर थे, उन्होंने वार्तालाप हुई थी, वहाँ से डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया। फिर हल्का सा होश जब आया था, जब बिल्कुल पहाड़ी से डाउन कर दिया और बूट अभी पहने हुए थे, जो नर्सिंग असिस्टेंट था वो बूट निकालने की कोशिश कर रहा था लेकिन बूट नहीं निकल पा रहा था, क्योंकि एक जो ग्रेनेड का स्प्लेंडर था वो बूट से पार होकर के उंगली में घुसा हुआ था। तो तब थोड़ी सी आई, मैं बोला यार ऊपर से जरा देख, तो फिर उसने प्लास से वो निकाल करके खींचा। फिर उसके बाद पता नहीं तीन दिन के बाद होश आया, देखा ऊपर पंखा चल रहा है। तब पता चला कि श्रीनगर हॉस्पिटल, वहाँ पे मैं आ, टाइगर हिल का भी वहीं पे पता चला कि उसी रात को टाइगर हिल पर विजय पताका फहरा दिया। फिर मुझे दिल्ली रेफ़र किया, तो दिल्ली आया मैं। मेरी माँ जब सबसे पहले आई हॉस्पिटल में, वो ऐसे वार्ड में घूम रही है लेकिन उनको अपना बेटा नज़र नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा था? क्योंकि दाढ़ी बहुत बड़ी हुई थी, फिर पूरा सिर से लेकर के पैर तक फर्स्ट एड किया था, पट्टियाँ लिपटी हुई थी। तो वो जब जा रही थी बाहर की तरफ, तब मैंने एकदम से आवाज़ दी, मैं कहा मम्मी तो माँ तो माँ ही होती है। हाँ, बहुत देर से रोई, लेकिन फिर भी मैं उनको आश्वासन दिया, मैं कहा मम्मी अभी कुछ नहीं होगा। और नई नई जो शादी हुई थी उस दिन, जिस दिन गोली लगी थी उस दिन साठ दिन हुए थे शादी को। तो अब गम का माहौल था, और क्योंकि मैं बचपन से थोड़ा सा जिद्दी रहा, और जिद्दी का थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा जिद्दी रहा, अपनी बात को मनवा लेता था, इतने जिद करता। तो जब पत्नी आई तो ये तो हम जानते थे कि टीवी में, रेडियो में ये था कि बिहार और यूपी ने सबसे पहले शहीदों के दस लाख किए थे।
तो मजाक में चलते थे कि यार मर गए तो 10 लाख तो मिलने और 10 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। तो वो आकर के जब रोने लगी तो बहुत गमगीन माहौल था। मैं कहा इसको थोड़ा सा, मैं उनको बोला मैं रो किस लिए रहे, 25 लाख नहीं मिले इसलिए। बोला क्या बकवास है। नहीं मैं इसीलिए क्योंकि पेट्रोल पंप पर 25 लाख आपके रह गए। नहीं नहीं नहीं, इतना तो थोड़ा सा उनको उसमें से निकालना था, बस ये ज़रूर मैंने कहा। पूरा परिवार गांव में हमारे में 3 दिन तक खाना नहीं मिला था पूरे गांव में, क्योंकि जो मेरा साथी था ना, मेरा नाम राशि, तो अखबार में ये लिखा गया था ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव शहीद, ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव 18 ग्रेनेडियर।
जी।
तो गांव जो अखबार में देखा सबको ये पता था कि 18 ग्रेनेडियर में इनका लड़का है, सबको ये हो गया कि उनका बेटा शहीद हो गया। ये इंतजार कर रहा था पूरा गांव कि इनके लड़के की डेड बॉडी कब आएगी। ये तो जो मेरा बड़ा भाई था, आ, वो 10 जुलाई को यहाँ पर हॉस्पिटल में जब मिल कर के वापस गया तो वो बोले 3 दिन से खाना नहीं मिला है, पूरा गांव रो रहा था। अभी अब क्योंकि गांव था तो वो बसें लोकल चलती हैं, नहीं चल रही थी। मैं उनसे बोला कि आप हॉस्पिटल में, बोला नहीं कि कोई खाना नहीं खा रहा, हमें जाना है। फिर वो जा कर के उन्होंने बताया, लेकिन फिर भी गांव वालों को यकीन नहीं हो रहा था कि इनका बेटा जिंदा है। अगले दिन पूरा एक टैंकर भर, जो है गाड़ी भर करके, 2 गाड़ियां भर करके आई। जब तक एक एक ने देख नहीं लिया तब तक उनको यकीन नहीं हुआ था। ये बहुत बड़ा वो था। लेकिन बाप को बड़ा फक्र था क्योंकि उन्होंने 65 और 71 में युद्ध लड़ा था जैसे सिपाही, और आज उनका बेटे ने एक युद्ध लड़ा है।
जी।
और ये मेरे लिए भी बड़े सौभाग्य की बात थी।
उस समय 19 साल आपकी उम्र रही करगिल युद्ध खत्म होते होते, और अभी आप रिटायर कर चुके हैं पर आपकी उम्र है केवल 42 साल।
बिल्कुल।
इस समय तो कई लोग अपनी, अपना करियर बदल रहे होते हैं, जिंदगी शुरू हो रही होती है, अभी तक कंफ्यूज्ड ही हैं कि हम लाइफ में क्या करना चाहते हैं, ये होता है। क्या ये फेयर है? मतलब आप, अ, आपने युद्ध में जख्म झेले हैं, आपका एक हाथ आप कह रहे हैं इससे ऊपर नहीं जा रहा है, पर आप पूरी तरीके से फिट हैं देश की सेवा करने के लिए।
हाँ बिल्कुल, और देश की सेवा में ही लगा हुआ हूँ। 42 साल उम्र है, आ, क्योंकि हमारे जो फौज में ना रैंक स्ट्रक्चर है, तो एक सिपाही सूबेदार मेजर लास्ट रैंक, और सूबेदार मेजर सिर्फ सिर्फ 4 साल नौकरी कर सकता है।
जी। जी।
तो मैं 21 इयर्स जो मेरी सर्विस थी तब मुझे सूबेदार मेजर ही मिली, और उसके बाद 25 साल तक ही मैं सेवा कर पाया, क्योंकि 16 साल 5 महीने में तो मैं भर्ती हो गया था, इसलिए मुझे जल्दी रिटायरमेंट होना पड़ा। और अब ज़्यादा लोगों तक पहुंच पा रहा हूँ।
और ज़्यादा लोगों तक पहुंचने से मुझे ये फ़ायदा है कि मैं ज़्यादा युवाओं को मोटिवेट कर पा रहा हूँ, ज़्यादा। और
पर मुझे तो लगता है कि देश में जब सांसदों को जैसे निर्वाचित होते हैं, अगर राज्यसभा हो गया वहाँ जाने के लिए, देश के परमवीर से बेहतर कौन देश की सेवा कर सकता है? मतलब ये मेरा एक सुझाव है, अगर आप लोगों को लगता है सही तो बताइए। मुझे लगता है सुनना चाहिए ये बात देश के शासकों को भी। खैर, वो उनका विचार है, वो उनका फलसफा होगा आगे। लेकिन ये बताइए कि आज की तारीख में जब हम उन सरहदों को देखते हैं, हमारी सेना हमेशा से उन संस्कारों के साथ आगे बढ़ी है। आज आपको कितनी मजबूत स्थिति में हम अपनी दोनों सीमाओं पर, क्योंकि हमारे दोनों दुश्मन एक्टिव रहते ही हैं।
बिल्कुल, हम दोनों सेना सरहदों के ऊपर, चाहे हम ईस्टर्न में हैं चाहे वेस्टर्न में, चाहे नॉर्थ में, हम मजबूत हैं। और हमारे देश की सेना दिन रात एक नई ट्रेनिंग, नई टेक्नोलॉजी, नई टैक्टिक्स के साथ में सीख रही है और वो सशक्त होती है, समृद्ध होती है। और आज का जो एक नौजवान है, आज के जो लीडर्स हैं, उनमें बहुत क्रिएटिव है और जो नई टेक्नोलॉजी है इससे हम दुश्मन को देख सकते हैं, बर्बाद कर सकते हैं। और भारत का जो सैनिक है ना, उसमें ये है, जिगर है, और जिसमें जिगर है उसको कोई हरा नहीं सकता है। और यही मैंने देखा है कि कितनी टेक्नोलॉजी क्यों ना आ जाए, लेकिन अगर उसमें पास जिगर नहीं है, उसके पास साहस नहीं है, उसके पास धैर्य नहीं है, तो फिर कुछ नहीं है। और ये हमारे भारत के सैनिक के पास में है।
मैं हम सब की तरफ से और जितने लोग हमें देख रहे हैं उनकी तरफ से जय हिंद साहब ही आपको कहूंगी।
जय हिंद।
और मैं कहूंगी कि एक सैनिक अगर अगले साल के लिए अपना एजेंडा हमारे यहाँ पर अंकित करता हुआ चले।
है, जो अपना एजेंडा रखता है उसमें अपने को पीछे और राष्ट्र को आगे, देश के युवाओं को सकारात्मक सोच के साथ राष्ट्रहित, राष्ट्रभक्ति की तरफ मोड़कर उनके अंदर राष्ट्र प्रेम को भरना। जय हिंद। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मुझे लगता है देश के परमवीर हैं, एक बार स्टैंडिंग ओवेशन इन्हें दिया जाए। देश के वीरों को इस सम्मान के साथ बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। सर।